उत्तर प्रदेश के देवर्य जन्पत का बरहज इलाका जहां गागरा नदी ने अपना रौध रूप दिखाना शुरू कर दिया है जिसको लेकर राजनीती पार्टियां अपनी अपनी रोटी से एक रही हैं और बाड़ ग्रस्त इलाकों में दोरा कराकर इलाकों के इस्तिती जानने के लिए हर जिले में एक कमेटी का गठन क्या है इसके बाद पत्रकारों से बादचीत में उन्होंने कहा कि अभी तक पांच गाउं का दौरा किया जा चुका है जिसमें सबसे खराब इस्तिती बधिला प्रतम गाउं की है जो पूरी तरह घिर चुका है SPN 9 News के लिए देवरिया से सत्या प्रकाश तिवारी की रिपोर्ट झाल